आपड़े आगाउ त्रोन टेंस जोए गया छिए Simple Present Tense, Simple Past Tense and Continuous Present Tense आजे आपड़े चोथो टेंस जोवना छिए भुणवना छिए Continuous Past Tense एटले के चालू भुदकाड शरू करिये एने व्याख्या धी तो जे क्रिया भुद्काड मा अमुक चोकस समय चाली रही हती क्यारे तुके भुद्काड नो कोई एक एवो समय के ज्यारे कोई क्रिया ए समय चालू हती वर्तमान मानी बविश्य मनी बुदकाड मा एक रिया चालू हती तेन दर्शाव होई तो चालू बुदकाड नो उप्योग थाय बराबर छे जे अत्यार नी घटना नो होई ए बुदकाड मा कोई चोक्क समय चाली रही होई एक्जाम्पल तरीके सरकार लोकडाउन समय मार्च, एप्रिल, मे आ समय कड़ा दर्मियान गरीबोने फूड पेकेट्स नो वित्रोण करी रही हती तो इक रिया चालू हती अत्यारे नहीं हूँ गया वर्षे आ समय दस्मू बनी रही हो हतो के हती तो इक रिया आ समय गया वर्षे चालू हती अत्यारे नहीं तो इबुदकाड माजे चालू हती ते दर्शाववा माटे चालू बुदकाड नो उप्योग थाशे यहनी वाक्यरचना नो उप्योग थाशे आगड जोई है अवे जनरली चालू बुदकाड माँ तमने आवा वर्षे तरीके जोवा मड़ी शके जे माँ वेन जियारे तियारे वाइल जियारे तियारे एज पन जे ते शमय जियारे तियारे धन एटले के पची अने at that time एटले के ते समय तो आप बद्दाज शब्दो छे ए भुदकाड माँ आगड कोई समय कोई क्रिया चालू हती तेम दर्षावू होई त्यारे उप्योग माँ आवे छे त्यारे पची एक महत्वनी नोट पणा आपना टेंस मा जोवानी छे तो एट नोट जोईए जनरली व्यान आने वाइल थी टेंस मा आपनने बे टेंस जोवानी बते छे एक नी बे टेंस एकत सेंटेंस नियं दर्वोए जे माधी एक टेंस छे ए चालू बुदकाड होशे काणके वेने ने वाइल छे ए चालू बुदकाड मा आवे छे जेनी मुख्य वाक्य रिचना सोरूपे आपणे वी टू जोयू हतू तो आवा टेंस मा आपणे जेरे वेनने वायल वड़ा वाक्य जोशूं त्यारे आपणे एवा वाक्य नी अंदर बे टेंस खास जोवा मडशे एमा थी एक चालो भूतकाड तो बी जो सादो भूतकाड ओके आपणे नोट आपकंप्लेट थाए छे हवे आपणे आगड आपकाड नी वाक्य रिचना जोशूं तो सवती पहला एक्टिव वाक्य रिचना जोई है एज इट इज जेम आपड़े continuous present tense मा जोई हती present वर्तमान, past भूतकाड बस एक आचेंज में छे बंडे tense नी वच्चे आपड़े जो comparison करिये तो आ tense नी पड़े comparison कर सू continuous present नी साथे जेम अगाव आपड़े simple present नी simple past साथे comparison करी एज रिते आँहीं continuous present नी continuous past साथे comparison कर शूँ तो main change आपड़े बस एकलोच जोशूँ बंडे tense वच्चे M.E.Z.R. नो आँहीं वोजवेर थे जाशे एक खास महत वनू जेरे simple tense मा आपड़े M.E.Z.R. नो वोजवेर प्लास do does no did आखास main change हतो तो एज रिते आँहां जेम M.E.Z.R. आउतू हतू continuous present tense मा एज रिते आँहीं वोजवेर चारे चार वाक्य रचनानो main बस आज difference continuous present नी सामे continuous past tense नो M.E.Z.R. उस्थान लेसे वोजवेर बाकी चारे चार वाक्य रचनानो M.E.Z.R. से कोई change करवानो न थी Let's begin with the first sentence I was calling my students when the earthquake came Earthquake एटले के बुकम पासंतर करिये तो मैं तमने अगाउ note की दी एरिते ज्यारे when वाडू sentence होई के while वाडू sentence होई तेरे वाक्य मा बे टेंस होई एक चालू भूतकाड भी जो सदो भूतकाड लेगे continuous past अने simple past तो समझिये वाक्ये ने वें थी शरू करशू आपड़े तो ज्यारे भुकम्प आवियो आवियो केम छे कमनू V2 केम तो सदो भूतकाड थे गियो तो ज्यारे भूतका भूकम्प आवियो मारा विध्यार्थियोंने कोल करी रहियो हतो हूँ ए समय एलोकोंने कोल करी रहियो हतो एव केहवा माटे आविया continuous past tense नो उप्योग थे बराबर छे तो जेते समय एक क्रिया एक घटना भूतकाड मा तो ए समय आ क्रिया चालू हती एव दर्शावा माते आपने आईया वाक्तियω continuous past tense मा बने WOR छे जेया रे बुकाँल पावियो एक समय बतावव जी दे मा डेरेकली नहीं पने इन्डेरेकली एक समय बताव सेया मा के जेया रे बुकाँल पावियो त्यारे हुँ मारा विद्यार्थियों ने कॉल करी रहियो हतो सकंड एक्जांपल जो ही है खास आ वाक्य मां महत्वनों भाग फरी पाच रिपीट करू छूँ के आ बद्धाज भाग ने आपने कॉमन काड़ी शक्ये जे महत्वनों छे ये आ बेस टेप पच्छे आया वाज वेर प्लास वी फोर ओके एटलेज में अंडरलाइन एप भाग ने खास केरू छे वाज कॉलिंग आना सी तम्हें आटेंस ने आइडेंटिफाई करी शको हवे बीज़ो एक्जांपल छोईए देवेर सर्चिंग एच एस सी रिजल्ट्स फ्यू डेज अगो हच एस सी रिजल्ट्स एलेके बारमादोरणनू परिणाम तो ते समय थोड़ा दिवशो पहला नी वात करिया है आया पने डायरेक्ली नहीं परिण डायरेक्ली समय आप वामायो छे कि फ्यू डेज अगो एलेके थोड़ा दिवशो पहला ોड़ा दिवशो अगाव ते हो विद्यार्थी हो जे ते हो एचेसी नू एलेके बारमादोरणनू परिणाम सर्च एलेके शोधी रहया हता वेबसाइट उपर एलको एमनू परिणाम सोधी रहया था सर्च करी तो जेते समय बुद्काड मां आ क्रिया चालू हती एवु दर्शावा मांटे आपड़े अहीं आ एक्जांपल आपी शक्किये के जेते समय थोड़ा दिवस्षो पेला थोड़ा दिवस्षो अगाओ तेवो एड़े की विद्यार थियो तेमनू HSE नू पने नाम शोधीर या हता तो वेर सर्चिंग आयां में अंडरलाइन केरू छे खास आज या दराखवानी महत्वानी बाबत छे के वोजबर प्लास वेफोर अगेन हमें जोई ये बिजी वाक केरचना पैसिव हवें पैसिव नी वाक्य रेचना हम में सा ओबजेक्ट थीज थाए कारणके पैसिव वोईस नू ट्रांसलेशन थाए कर्मनी प्रयोग कर्मनी प्रयोग येले के कर्म थीज शरू थातु होई एव वाक्य एटा के ओबजेक्ट वाजवेर अयां फरी पाच्चु बिइंग अगाउ जेम आपड़े कंटिनिव उस प्रेजेंट मा जोई उतु पैसिव मा एज रीते वाजवेर पची अयां बिइंग छे जेम एमेज आर पची बिइंग गतू एज रीताईयां वाजवेर प्लाच छी बिइंग अने अगाउ कितू एज प्रमाने फरी पाच्चु याद पाउचु आ खास याद राखू के पेसिव मा हम्मेशा वी थ्रीज आवे एपची कोई पन टेंस नू ओए के कोई पन टोप इक नू सेंटेंस होया ओके त्यार पची बाई सब्जेक्ट एंड अदर वर्ड्स चनरल वस्तु छे तो खास याद राखू ने बाबच्चे छे ए छे वोजवेर प्लास बिइंग प्लास वी थ्री आ खास याद राखू आटलू याद हो एल तमें कोई पन टेंस ने तो पेला वर्ब जोईए गौल करवो ने गौल करवो वट्छे ानके प्लास ने नोध थाय तो आइया जे कर्म बने छे ए मंस छे तो एने प्रश्ण पूछवो है महां एक क्कों ने तो के मारा स्टुडैंटस ने माइ स्विस्वेर था तो आप्डिवो अप्ड़ेक्ट हवे वाक्यर्चना प्रमाण वोज अथवा वेर आउशे आयां वोज छे एक्टिव माँ तो एवु कम्पल्सरी नहीं के पेस्टिव माँ पन वोज जाउशे ए आपड़े आपणा ओब्जेक्ट ना आधारे लखवानू छे तो माई स्टुडेंट्स यी प्लूरल माँ छे हलेके बहु वचन माँ छे तो आयां वेर आउशे नहीं के वोज तो वेर बींग कॉल नूँ वी थ्री कॉल ड बाई आई नू थी जाशे मी वेन थी बद आख्या खुवाक्य एम नेम कोई चेंज नथी करवानो सिवाएके एमां ओबजेक्ट होए सबजेक्ट होए अब दो आपन आपेलो होए तो आपने ने पेस्टिव बनावू पड़े चे आपने एक्टिव एसे टोपिक माँ जोशू बीजू वाक्य जोईए सर्च करू शोव दवू शूँ तो के HSC Results बार मदोननू पड़ेड़ाम तो आपने ओबजेक्ट आपने यह मड़ी जाई छे तो सिदू स्टाइट करी तियां थी तो HSC Results पेसिव नी शुरूआत थीगे वाक्य रचना प्रमाणे रिजल्ट्स आएँ अब हुआ चन माँ छे तो WHERE, BEING, सर्च नूँ वी थ्री, सर्च डब बाकी as it is यह वाक्य रचना बनावी यह बाई, देईनू थाई जासे पेसिव माँ धेम, खास याद राखू आने बाकी ज़दर वर्ड्स छे, few days ago एम नेम रेशे, कोई चेंज नधी करवानों, ओक्या, यह आपनी एक्टिव ने पेसिव वाक्य रचना complete थाई, चोई यह हवे 3G वाक्य रचना, नेगेटिव माँ एटले के नकार वाक्य रचना तो subject as it is छे was where as it is छे बस एक मात्रो active नी comparison माँ जो कोई नव शब्द add था तो होई तो a छे not बाकी active वाक्य रचना नेगेटिव वाक्य रचना बनने same to same छे कोई change नथी करवा अपने ओके, तो आखी वाक्य रचना as it is, शरू करिये तो कोई major difference नहीं बस was calling जे छे एनी वच्चे मुको not बनी गयू वाक्य नेगेटिव तो I was not calling my students when the earthquake came बराबर जेरे earthquake आवियो, भुकंप आवियो त्यारे, हूं मारा विद्यार्थियोंने कोल करी रहियो नहतो ओके, नेगेटिव बनी गयू ते वेर not फरी पाच्चू, was वेर नी वच्चे not add करी दही आईया तो वाक्य बनी जाई छे नेगेटिव तो थोड़ा दिवसो पहला अगाव तेओ, तेमनू बार मा दुरणनू परिणाम, शोधी रहिया नहता ओके, एज रिते interrogative जोईये, interrogative मा पन बहु कोई major change नहीं subject अने was वेर एक बिजाना स्थान अयां लाई ले छे बराबर जया इयां subject पे लाउतू एक टिव मा तेर पच्ची was वेर आउतू तेर एंट्रों मा अना थी उंदू थे जाशे was वेर अगड़ावी जाशे subject पच्ची अवी जाशे एक simple बाबध्यान राखवी was अयां बन्ने मामे capital लाख्याला छे काण के वाक्यानी शरुवा त्या थी धाशे तो was I calling my students when the earthquake came जयारे भुकम्प आवियो तेरे शूँ मारा विध्यार्थियोंने कोल करी रहियो हतू was पची I पण capital लख्यालो छे काण के I single गमे तिया पण होई त्यारे एक capital आवचे बिजु एक्जाम्पल जोईए तो ते अने वेर बेक बिजना स्थाने अविजाशे वेर अगड़ा विजाशे दे पची तो वेर दे शर्चिंग HSE results few days ago question mark तो फड़ा दिवसो पेहला सुते ओ तेमनू बार माँ दोरणनू परेणाम सुधी रहिया हता पराबर चे वाक्य प्रश्ण बणी गयू बस खारी आपड़ा वेर आगड़ दीदू छे विजो कोई major change न थी clear तो आई यां आपड़े आपड़ी active passive, negative आने interrogative चारे वाक्य रच्णाओ complete करिये छिए बराबर चे next lecture माँ आपड़े नोव टेंस जोशू अवे आ टेंस तमारे फेर बुक मा दखवानों छे वाक्य रच्णाओ पाकी करवानी छे notes पाकी करवानी छे अने जेरी तो तुमने simple trick method आपो जो एज रीते बुद्काड ने कोई पण गटनाने ध्यान मा लईने तमे एना उपर थी बुद्काड मा लेके continuous past मा sentence बना ववानी प्रेक्टिस करो टेंसेश छे ए आपण नथियावाणनू जे मुड़भूत कारण छे एज छे कि आपणे बस वाक्यरिचनाओ गोखवान उपरेतना करिये छे वाक्यरिचनाओ गोखवाने बदले जो ए टेंस ना sentence जो प्रेक्टिस कर शो जाते तो जो तमने sentence पुला शे नहीं हमेशा तमेने याद राखी शक्षो एक ट्रिक थी एक लॉजिक थी नहीं कि गोखवानी पतजी थी टेंस चे ग्रामर चे एक कोई गोखवानी वस्तू न थी ए समझवानी वस्तू छे समझवानी बबच चे जो समझी जाशो तो लाइफ मां के रे tense नहीं बुले जे अबड़ा तियारे फरी पाच्छा अगेरममा आवी ने बारममा आवी ने फरी पाच्छा बणवा पड़े जे ओके जे ठेंक्यो वरिवन